हेलो एवरीवन, मैं हूँ प्रतिभा, आपकी फिजियोथेरेपिस्ट। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं writer's cramp के बारे में। इसमें जानेंगे कि ये कंडीशन किस कारण से होती है, इसके क्या लक्षण होते हैं और किन किन लोगों को ये कंडीशन ज़्यादा अफेक्ट करती है। साथ ही जानेंगे कि इसके इलाज के लिए आप क्या कर सकते हैं और अगर सही समय पर आप इसका इलाज नहीं करवाते हैं तो किस तरह के कॉम्प्लिकेशंस आप फेस कर सकते हैं। writer's cramp जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है कि इसमें राइट करते समय, लिखते समय हाथ में क्रैम्प यानी कि अकड़न सी आ जाती है। ये हाथ का एक फोकल डिस्टोनिया है, यानी कि दिमाग से संबंधित एक मूवमेंट डिसऑर्डर है, जिसमें ब्रेन हाथ की मांसपेशियों को गलत इन्फॉर्मेशन देने लगता है, जिससे हाथ की मांसपेशियों में ज़्यादा कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट हो जाता है और फिर जिसकी वजह से हाथ ऑड पोस्चर में ट्विस्ट होने लगता है। बेसिकली पेन को ग्रिप करने में हम हाथ की फ्लेक्सर्स मसल्स का इस्तेमाल करते हैं, यानी कि जो मसल्स आगे की तरफ होती है उनका इस्तेमाल करते हैं। लेकिन writer's cramp में इन मसल्स के साथ-साथ आसपास की बाकी मसल्स का भी इस्तेमाल होने लगता है, जैसे कलाई को आगे पीछे मोड़ने वाली मसल, बाजू को अंदर की तरफ घुमाने वाली मसल और इसके अलावा कंधे को ऊपर उठाने वाली मसल्स का भी इस्तेमाल होने लगता है, जो कि नहीं होना चाहिए।
ये बीमारी टास्क ओरिएंटेड होती है, मतलब इसमें मरीज़ हाथ से अपने सारे कामकाज तो आराम से कर लेता है, लेकिन जैसे ही वो लिखने के लिए बैठता है तो उसको हाथ में सिम्टम्स आने लगते हैं। जैसे कि मरीज़ ठीक से पेन को नहीं पकड़ पाता है, उसे हाथ में दर्द शुरू हो जाता है, हाथ कांपने लगता है। ये चीज़ स्ट्रेस और कॉन्शियसनेस के साथ और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। ऐसे में हाथ अकड़ सा जाता है और रुक सा जाता है। इसके अलावा लिखने की स्पीड कम हो जाती है, लिखावट ठीक से नहीं आती है, जिसकी वजह से पेशेंट को बहुत सारी दिक्कतें फेस करनी पड़ती हैं, जैसे कि वो बैंक से पैसे नहीं निकाल पाता है, ठीक से ना साइन करने की वजह से उसके चेक भी बाउंस होने लगते हैं। अभी बात करते हैं कि ये कंडीशन किन लोगों को ज़्यादा अफेक्ट करती है। ये कंडीशन ज़्यादातर उन लोगों में होती है जो लिखने का काम काफ़ी ज़्यादा करते हैं, जैसे कि टीचर्स, स्टूडेंट्स और स्क्रिप्ट राइटर्स। अभी एग्जैक्ट क्या कारण है इसके होने का, इसका स्पष्ट रूप से अभी पता नहीं है, लेकिन एक्सपर्ट्स के हिसाब से इसका कारण ब्रेन रीमैपिंग होता है।
मतलब बार-बार हाथ को एक ही तरह से हिलाने पर दिमाग के पर्टिकुलर पार्ट में ये चीज़ छप जाती है, जिसके कारण से फिर दिमाग हाथ को एक ही तरह की कमांड देता रहता है और फिर हाथ में कंपन और क्रैम्प आने शुरू हो जाते हैं।
अगर ये कंडीशन टाइम के रहते डायग्नोज नहीं हो पाती है, पहचानी नहीं जाती है और फिर इलाज नहीं हो पाता है, तो इसके कुछ कॉम्प्लिकेशंस पेशेंट को फेस करने पड़ सकते हैं। जैसे एक हाथ के साथ दूसरे हाथ में भी ये दिक्कत शुरू हो सकती है। हैंड मसल्स के साथ साथ आगे चल के एल्बो मसल्स और शोल्डर्स मसल्स भी इसमें इन्वॉल्व हो सकती हैं। ये भी हो सकता है कि लिखने के अलावा और भी बॉडी मूवमेंट्स इसमें इन्वॉल्व हो सकते हैं, जैसे कि खाना खाना और ब्रशिंग करते समय भी क्रैम्प्स आने शुरू हो सकते हैं। तो ये सब सिम्टम्स शुरू ना हो, इसके लिए ज़रूरी है कि आप जल्दी से जल्दी इस कंडीशन को पहचानने की कोशिश करें और इलाज लेने की कोशिश करें।
इस कंडीशन को ट्रीट करने के लिए बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं, जैसे फिज़िकल और ऑक्यूपेशनल थेरेपी। ये थेरेपी बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है इस कंडीशन को ठीक करने में। इसमें सिखाया जाता है कि मरीज़ को किस तरह से पेन को पकड़ना चाहिए, किस तरह से ग्रिप करना चाहिए और कौन सा स्प्लिंट यूज़ करना चाहिए और साथ ही कौन सी एक्सरसाइजेस करनी चाहिए। ये थोड़ा बड़ा टॉपिक है, इसलिए ये सारी चीज़ें मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करूँगी। आगे बात करते हैं कि फ़िज़िकल थेरेपी और ऑक्यूपेशनल थेरेपी के अलावा बोटॉक्स इंजेक्शन और ओरल मेडिकेशंस के साथ भी इसका इलाज किया जाता है। इसके अलावा अगर इन तीनों कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट से भी पेशेंट को फ़ायदा नहीं होता है तो फिर लास्ट में सर्जरी करके इस कंडीशन को ठीक किया जा सकता है।
अभी फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही। ये वीडियो आपको कैसी लगी है कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर पसंद आई है तो लाइक बटन दबाएं और दूसरों को शेयर भी करें और साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी क्लिक करें। Thank you.